हेलो दोस्तों, Vrinda online study classes पर एक बार फिर आप सभी का स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के अखबारों में मुख्यतः रूप से छापा गया है कि यूपीएससी का रिजल्ट 2020 का जो जारी हुआ है, जिसमें दिल्ली की संचिता टॉपर हुई हैं। यूपी को मिले चार सौ छिहत्तर नए पीसीएस अफसर, दिल्ली की संचिता को टॉपर घोषित किया। 2013 में पंजाब विश्वविद्यालय से इंजीनियरिंग कर चुकी संचिता बताती हैं कि उन्होंने परीक्षा के लिए 2016 में तैयारी शुरू की थी। उन्होंने प्रशासनिक सेवा में आने का मन इसलिए बनाया ताकि वे केवल खुद के लिए नहीं बल्कि समस्त समुदाय के लिए काम कर सके। यूपीएससी में संचिता का यह दूसरा प्रयास था। वे साथ ही सिविल सेवा की भी तैयारी कर रही थी। संचिता के पिता चंद्रशेखर शर्मा फार्मासिस्ट हैं और माँ ज्योति लेक्चरर हैं। दूसरी टॉपर शिवाक्षी दीक्षित है। शिवाक्षी ने अपने पहले प्रयास में पीसीएस में द्वितीय स्थान हासिल किया। वे क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में स्कूल टॉपर बनी और फिर दिल्ली के श्रीराम कॉलेज से बीकॉम किया। पीसीएस में भी कॉमर्स अकाउंटेंट विषय को ही चुना। वे बताती हैं कि उन्होंने प्रशासनिक बता प्रशासनिक सेवा में आना तय किया क्योंकि वे विविधतापूर्ण काम करना चाहती हैं, जिसके यहाँ काफ़ी अवसर है। बैंक मैनेजर रहे शिवाक्षी शिवाक्षी के पिता को करीब दो वर्ष पूर्व कैंसर से मृत्यु हुई थी। शिवाक्षी ने बताया कि साथ ही हिंदी जैसे विषय के लिए विशेष तैयारी रखे, इसलिए क्योंकि दसवीं के बाद में अमूमन वे विषय कम ही पढ़ते हैं। वहीं लॉकडाउन के दौरान अपनी तैयारियों के लिए उन्होंने ऑनलाइन पर पढ़ाई पर पूरा ध्यान दिया था। तीसरे टॉपर मोहित है। मोहित ने 2015 में आईआईटी मंडी से बीटेक किया। इसके बाद उन्होंने हैदराबाद में एक फिटनेस कंपनी डीई शॉ में दो साल काम किया। सामाजिक तौर पर ज़्यादा योगदान देने की चाह ने 2017 में उन्हें प्रशासनिक सेवा की ओर प्रेरित किया। मोहित इस समय सिविल सेवा के इंटरव्यू के इंटरव्यू चरण में भी हैं। उन्होंने अपनी तैयारियों को साढ़े तीन साल दिए। मां इंदिरा रावत गृहिणी है, जबकि पिता जवाहर सिंह रावत हरियाणा सरकार में सुप्रिटेंडेंट पब्लिक हेल्थ से रिटायर हो चुके हैं। अगला न्यूज है तो क्या यूपी में मेधावियों की कमी है, पद जा रहे हैं खाली। प्रयागराज यूपी में सरकारी नौकरी को लेकर भले ही कितनी मारामारी हो, लेकिन इस हकीकत से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि सूबे में मेधावियों की कमी है। छोटी से लेकर बड़ी भर्ती में लाखों की संख्या में आवेदन के बावजूद सभी पदों का न भरना सवाल खड़ा करता है। A R O R O A R O engineering सेवा में भी सीटें खाली रह गई। पाँच अप्रैल को घोषित आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह के परिणाम में तीन सौ तीन पदों के सापेक्ष दो सौ साठ अभ्यर्थी अभ्यर्थी को ही सफलता मिली। शेष तिरालीस रिक्तियां उपयुक्त अभ्यर्थी उपलब्ध न होने के कारण खाली रह गई। इससे पूर्व छब्बीस मार्च को घोषित सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा के परिणाम में छः सौ अड़तालीस पदों के सापेक्ष पाँच सौ अस्सी का ही चयन हो पाया था।
पीसीएस 2020 परीक्षा ने बनाए कई नए रिकॉर्ड। प्रयागराज पीसीएस 2020 की परीक्षा ने कई रिकॉर्ड बनाए हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने छः माह में यह भर्ती पूरी की और चौवन दिनों में मुख्य परीक्षा का परिणाम घोषित किया। आठ दिनों में इंटरव्यू कराया और साक्षात्कार पूरा होने के बाद चौथे दिन अंतिम चयन परिणाम जारी कर दिया। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के इतिहास में यह सब कुछ पहली बार हुआ है। छुट्टी के दिन भी लिया गया था साक्षात्कार। आयोग ने एक से आठ अप्रैल तक इंटरव्यू कराया। इंटरव्यू लगातार हुए और छुट्टी के दिन भी साक्षात्कार का आयोजन किया गया। आठ दिनों में इंटरव्यू पूरा कराने के बाद अवशेष आयोग ने चौथे दिन अंतिम चयन परिणाम जारी किया। इससे पूर्व पीसीएस की भर्ती पूरी होने में कम से कम एक साल का वक्त लग जाता था। कुछ भर्तियों के परिणाम तो दो से तीन साल में जारी हुए, लेकिन पीसीएस 2020 के बीस के साथ ही पीसीएस परीक्षा अब पूरी तरह से पटरी पर आ गई है। दोस्तों, अगला न्यूज़ यूपी टीजीटी पीजीटी 2021 के आवेदन फॉर्म के बारे में सूचना है। जो नया सर्वर आयोग खरीदा था वह अब सही काम कर रहा है। जो अभ्यर्थी अभी तक फॉर्म नहीं भर रहे हैं वह अंतिम तिथि का इंतजार न करके फॉर्म भरना शुरू कर दे, वरना फिर लास्ट में जाने फॉर्म नहीं भरता है तो अभ्यर्थियों को ज़्यादा परेशानी होती है। तो दोस्तों, इसी के साथ ये आज का वीडियो समाप्त हो रहा हुआ है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।